Hi everyone, नमस्कार, welcome back to my channel Haridwar family vlogs. कैसे हैं आप सब? आशा करती हूँ सब बिल्कुल ठीक ठाक होंगे, बहुत अच्छे होंगे, खुश होंगे। सुबह का टाइम है और मैंने अभी अभी पूजा की है, तो सोचा बहुत दिन हो गए हैं आप लोगों को मंदिर के दर्शन नहीं कराए, भगवान जी के दर्शन नहीं कराए हैं, तो आज आप लोग भी दर्शन कर लीजिए, भगवान जी के दर्शन और धूप आरती ले लीजिए। सुबह सुबह बहुत अच्छा लगता है, घर में पूजा होती है, धूप अगरबत्ती की खुशबू होती है, तो एकदम माहौल जो घर का है एकदम फ्रेश सा हो जाता है। और मुझे तो खासकर बहुत अच्छा लगता है, क्योंकि सबसे पहले घर की क्लीनिंग के बाद जितना भी पॉसिबल होता है सुबह करती हूँ, और उसके बाद फिर नहाने के बाद तुरंत पूजा, तो सबसे पहला मेरा यही routine होता है। बहुत ही मन को शांति मिलती है और मुझसे बिना पूजा के सुबह रहा नहीं जाता बिल्कुल भी। और यहाँ पे इन्होंने चाय रख दी थी बनने के लिए, तो चाय अच्छे से पक चुकी है। चाय ये रख देते हैं, तब तक मैं पूजा का काम करती हूँ। तो पापा की चाय और दीदी की चाय मैंने पहले ही बना दी थी सुबह। पापा और जो मेरी नंद हैं वो सुबह ही जल्दी चाय ले लेते हैं। तो फिर हमने चाय वगैरह ली और उसके बाद मैं यहाँ पे आ गई हूँ किचन में। ये तैयारी करके रखी है मैंने सब्जी बनाने की। प्याज चॉपर में चॉप कर ली है लहसुन के साथ, और ये सोया बड़ियाँ हैं, सोया चंक्स, जिनको मैंने खोलते हुए पानी में भिगा के रख दिया था करीब आधे घंटे पहले, और अब इनको मैंने निचोड़ के रख लिया है। टमाटर, अदरक, हरी मिर्च का पेस्ट बना लिया है। तो बस ये सब तैयारी मेरी हो चुकी है। और यहाँ पे मैंने कुकर चढ़ाया है, सरसों का तेल अच्छे से गर्म किया है और अब फिर इसमें डाल दिया है हींग और जीरा। हींग जीरा हल्का सा हुआ तो फिर मैंने उसमें ऐड की है प्याज और लहसुन जो चॉपर में चॉप करके रखा था। और बनाने वाली हूँ आज सब्जी मैं आलू और सोया चंक्स वाली, जो सोया बड़ी के साथ आलू की सब्जी बनती है वो वाली। और प्याज को गोल्डन ब्राउन होने तक यहाँ पे भून लूँगी। और ये सब्ज़ी मैं कुकर में बनाने वाली हूँ, क्योंकि आलू की सब्ज़ी है तो कुकर में ज़्यादा जल्दी भी बनती है और अच्छी भी बनती है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कलर चेंज हो गया है, गोल्डन ब्राउन कलर हो चुका है प्याज का। अब मैं इसमें सूखे मसाले डाल दूँगी, एक चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच हल्दी पाउडर और एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। तो ये सब अच्छे से मिक्स कर दिया है। और इसमें साथ में ही मैं डालने वाली हूँ ये सोया चंक्स, जिनको मैंने अच्छे से निचोड़ के रख लिया था, पानी निकाल के इनका अच्छे से। इनको यहाँ एक से दो मिनट के लिए मैं भून लूँगी इस मसाले के साथ। और इस तरह से ये सब्ज़ी बहुत ही अच्छी बनती है और लगता भी नहीं है कि ये हम सोया चंक्स वाली सब्ज़ी खा रहे हैं। तो बहुत ही अच्छा सा मसाले का फ्लेवर इनके अंदर आ जाता है और भुन भी जाती हैं।
और उसके बाद मैंने ऐड किया है टमाटर, हरी मिर्च और अदरक का पेस्ट। तो इस सबको अच्छे से मिक्स कर दूँगी और थोड़ी देर के लिए टमाटर पकने के लिए छोड़ दूँगी और तब तक मैं अपने आलू काट लेती हूँ। तो तीन आलू लिए हैं मैंने मीडियम साइज़ के, इनको मैं लेंथ वाइज ऐसे ही काट लूँगी। तो देखिए आलू भी मेरे कट गए हैं, पहले मैंने धुल के छील के रख लिए थे और ये देखिए टमाटर के साथ जो है सोया बड़ी अच्छे से पक गई हैं। और आप चाहें तो इस सब्ज़ी को यहाँ पे ऐसे भी खा सकते हैं, ये सब्ज़ी बहुत टेस्टी बनती है। और यहाँ पे मैंने नमक अभी तक ऐड नहीं किया था इसमें, बस आप नमक डाल लें तो ये सब्ज़ी ऐसे भी बहुत अच्छी लगती है। और आलू डालने के बाद मैंने साथ में ही इसमें गरम मसाला ऐड कर दिया है और एक चम्मच भर के मैंने इसमें डाला है किचन किंग मसाला। तो ये दोनों मसाले मैंने साथ में डाल दिए हैं और अब इसमें डाल दूँगी पानी जितना भी मुझे चाहिए, जैसी भी ग्रेवी वाली सब्ज़ी आपको बनानी है, ज़्यादा पतली बनानी है या फिर थोड़ी सी टाइट बनानी है। और नमक मैंने ऐड नहीं किया था, वो मेरे आज दिमाग से निकल गया था, लेकिन अभी अभी मुझे ध्यान आया कि आज मैंने नमक नहीं डाला है। कभी हो जाता है ऐसा कि नमक हम भूल जाते हैं, तो नमक डाल दिया है। और बस अब मैंने इसकी लिड लगा के छोड़ दिया है पकने के लिए। इसमें तीन सीटी आएंगी और ये सब्ज़ी हमारी तैयार हो जाएगी। तब तक मैं अपना रायता तैयार कर लेती हूँ, क्योंकि इनको आज लंच में रायता भी लेके जाना है। वैसे दही तो लेके ही जाते हैं, लेकिन आज बूंदी वाला रायता बना रही हूँ। बूंदी मैंने हल्का सा गुनगुने पानी में भिगा के रख दी थी और इसमें मैंने भुना हुआ जीरा, चाट मसाला, थोड़ी सी लाल मिर्च और काला नमक, तो बस ये सब ऐड किया है। और इसमें और कुछ भी कोई तड़का वगैरह कुछ नहीं, अच्छे से मैं इसको मिक्स कर दूँगी और बहुत ही टेस्टी सा ये बूंदी वाला रायता हमारा बनके तैयार हो जाएगा। तो रायता बन गया है, आटा बन गया है। अब मैं आई हूँ बाहर धनिया लेने के लिए, क्योंकि मार्केट का जो धनिया है आज नहीं था, ज़्यादातर तो मार्केट का ही चल रहा है, इसीलिए मेरा धनिया ऐसे ही खड़ा हुआ है। तो मैं यहाँ पे फ्रेश फ्रेश सा अपना धनिया तोड़ने के लिए आई हूँ। और धनिया तोड़ते ही इतनी अच्छी खुशबू आ रही थी कि आप पूछिए मत, घर की चीज़ की तो बात ही अलग होती है। तो बस मैं यहाँ पे साथ साथ ये धनिया अच्छे से तोड़ लूँगी और फिर इसको वॉश कर लूँगी अच्छे से। देखिए देखने में ही कितना सुंदर लग रहा है और मैंने अच्छे से धो लिया है और फिर इसको कट कर लूँगी। तब तक जो है कुकर का प्रेशर डाउन हो जाएगा और सब्जी हमारी बनके तैयार हो जाएगी। और मेरा ये ज़्यादा काम जो है सब्जी वगैरह का सब सुबह ही निपट जाता है, क्योंकि ये लंच लेके जाते हैं तो फिर पापा हैवी लंच करते नहीं हैं, तो सुबह का मेरा बहुत ही भागदौड़ वाला काम रहता है, बहुत ही जल्दी जल्दी का। तो देखिए आलू बहुत ही अच्छे से बन गए हैं, मतलब आलू बड़ी की सब्ज़ी। और मैंने इसमें डाल दिया है अब धनिया और इसको थोड़ा सा मैंने आलू को तोड़ लिया है। तो देखिए सब्ज़ी हमारी बनके हो गई है तैयार। और जो किचन किंग मसाले का इसमें फ्लेवर था बहुत ही अच्छा आया है, बहुत ही टेस्टी सब्ज़ी बनी है। और इसके साथ बनाए हैं मैंने आज पराठे। ये तो रोटी ही लेके गए हैं, लेकिन ये मैं आपको बाद में सर्विंग दिखा रही हूँ। बच्चों के पापा के मैंने पराठे बनाए थे। कभी-कभी घर में कोई सब्ज़ी होती नहीं है तो ये सोया चंक्स वाली सब्ज़ी बहुत ही टेस्टी बनती है और ख़ासकर किचन किंग मसाले के साथ तो इसका फ्लेवर बहुत ही गजब का आया है।
हाँ जी, वीडियो मैंने शुरू कर दी थी वॉइस ओवर से ही और अब आपसे मिल रही हूँ सारा काम ख़त्म करने के बाद। काम तो मेरा थोड़ी देर पहले ख़त्म हो गया था, लेकिन फिर एक दो दूसरा काम होता है, आपको पता है। <laughs> मेरे काम का मेरा दूसरा भी काम है तो उसमें मैं लग गई थी। कोई आ गया था तो वो देख रही थी, तो अब तो मैं लेट ही आपसे मिल रही हूँ। अब टाइम हो रहा है एक बज रहा है दोपहर का, तो अब मैं आपसे मिल रही हूँ। अभी मैं जो है फ्री हुई हूँ। कुछ खाना पीना होने के बाद फिर मैंने वीडियो का काम भी किया था, उसमें टाइम लग गया और बस फिर पूरा किचन का काम किया। अब तैयार हुई हूँ सारा काम ख़त्म करके और अब आपसे यहाँ पे मिल रही हूँ। जब वीडियो जो है वो इससे शुरू करती हूँ ना तो मन में यही रहता है कि आपसे मिली नहीं हूँ, वीडियो मैंने शुरू कर रखा है, आपसे मिली नहीं हूँ, तो मन में वही था कि अभी तक आपसे मिली नहीं हूँ, सुबह से वीडियो शुरू किया था। तो बस फिर इनके ऑफिस जाने के बाद यही होता है, सब Breakfast करते हैं, फिर मैं भी बैठ के आराम से Breakfast करती हूँ, फिर फ़ोन वगैरह देखती हूँ, फिर मेरा जो है काम बचा हुआ था वीडियो का वो होने में फिर इतना टाइम लग ही जाता है। और धूप बहुत अच्छी हो रखी है, अब तो डेली धूप होने लगी है अच्छी, सर्दी कम हो गई है। खैर सर्दी चली गई, धीरे धीरे जा रही है, अभी खैर गई नहीं है लेकिन जा रही है। बहुत मुश्किल होता है सर्दी में। और कपड़े भी मेरे धुल गए हैं, मशीन जो है बुला रही है कि कपड़े धुल गए हैं <laughs> तो कपड़े मैं निकालूंगी और फिर कपड़े सुखा दूंगी। एक बैच में मैंने आज तौलिया धुल लिए थे तो वो मेरे सूख चुके हैं, वो मैंने पहले ही सुखा दिए थे, सबके तौलिए थे तो वो मैंने डाल दिए थे और अब मैंने कपड़े डाले हुए हैं। तो बस फिर दूध वाला आ गया, दूध वूध करके सारा काम ख़त्म करके अब आराम से बैठी हूँ। बैठूंगी नहीं, पहले मैं जो है कपड़े सुखाऊंगी और आज कपड़ों का ही काम करना है। बहुत सारे कपड़े पड़े हुए हैं जिनको सिलवाना है, प्रेस करनी है, तो देखती हूँ जितना कर सकती हूँ उतना मैं करूँगी। तो चलिए मैं कपड़े भी सुखा लेती हूँ और फिर मिलूँगी आपसे उसके बाद।
तो कपड़े यहीं पे डाल दूँगी। आजकल अच्छी धूप आ जाती है और इतनी ज़्यादा धूप चाहिए नहीं होती है क्योंकि ड्रायर कपड़े रहते हैं तो इतनी धूप नहीं, इस धूप में आराम से कपड़े सूख जाते हैं। और आजकल हवा भी चल रही है तो मौसम अच्छा हो रहा है। तो बस यहाँ पे मैं सारे कपड़े डाल दूँगी।
और आजकल क्या हो रहा है, एक काम थोड़ा सा ये भी चल रहा है कि जो मोटे कपड़े हैं वूलन वाले, उनको थोड़ा थोड़ा सा साइड करने की कोशिश कर रही हूँ कि काम थोड़ा थोड़ा हल्का होना शुरू हो जाए, क्योंकि मोटी जैकेट वगैरह मैंने भी अपने ज़्यादातर स्वेटर उठा के रख दिए हैं, मतलब धुल दिए अभी रखे नहीं हैं, अभी आज सोच रही हूँ। और कपड़े वगैरह का काम करने के बाद मैं आई हूँ किचन में, रोटी सेक रही हूँ बच्चों के लिए, ढाई बज रहे हैं। और इससे पहले मैंने पापा के लिए चाय बनाई है, क्योंकि पापा लंच नहीं करते तो उन्होंने चाय और फ्रूट लिया है। तो पापा का थोड़ा सा टाइम टेबल चलता है, तो वो अपने टाइम के हिसाब से अपने जो है routine उनका अलग ही है हमसे, तो वो अपने routine के हिसाब से करते हैं। और यहाँ आटा मैंने सुबह ही बना के रख दिया था। बच्चे भी डेली नहीं लंच करते हैं, कभी मैं चावल बना देती हूँ, जैसे सब्ज़ी रखी हुई है सब्ज़ी के हिसाब से। और आज आटा रखा हुआ था तो बस मैं ही बोलने लगी कि खा लेना बेटा, गरम गरम रोटी सेक दूँगी, क्योंकि ठंडी रोटी तो अच्छी नहीं लगती है, गरम फिर भी एक दो बच्चे खा लेते हैं। तो बस आज मैंने जो है रोटी गर्मा गर्म उनको सेक के दे ही दी। इसलिए बोलने लगा कि मम्मी आज करारी करारी सी रोटी जो है चलिए बना दो, तो आज करारी करारी रोटी खाते हैं, कुरकुरी रोटी। तो आटा मेरा बल्कि मैंने फ्रिज से पहले नहीं निकाला था, ध्यान नहीं है क्योंकि डेली नहीं बनती है। आटा थोड़ा सा ठंडा हो रखा है, फ्रिज में रख दिया था सुबह, तो ठंडे आटे की रोटी बेलने में ना थोड़ी सी दिक्कत होती है, लेकिन रोटी बहुत ही करारी करारी बनती हैं। तो बस बच्चों को मैं दोनों को जो है खाना खिला दूँगी और फिर एक आध रोटी मैं भी ले लूँगी। बच्चे खा लेते हैं तो मेरा भी हो जाता है, नहीं तो फिर हम सब कभी फ्रूट कभी चाय दूध ब्रेड इस तरह से भी काम चल जाता है। लेकिन अब थोड़ा सा क्या है, दिन थोड़ा थोड़ा बढ़ने लगेगा तो थोड़ा सा लंच का काम होने लगेगा। सब्जी वगैरह सुबह बन जाती है तो ऐसा तो नहीं है कि पूरा लंच बनता है, पूरा लंच मैं उसी दिन बनाती हूँ, या तो फिर सुबह ये कभी लेके नहीं जाते हैं या फिर घर पे होते हैं। तो बस उस दिन मेरे यहाँ पूरा लंच बनता है, Breakfast अलग बनता है, नहीं तो दोनों साथ में ही बन जाते हैं सुबह। बच्चों का जो मन होता है वो सुबह वो ले लेते हैं। खाना पीना होने के बाद फिर थोड़ा सा रेस्ट किया, लेट गई थी मैं थोड़ी देर के लिए। और अब फिर से आई हूँ किचन में, बर्तन वगैरह मैंने नहीं किए थे, बस जो है स्लैब वगैरह साफ़ कर दी थी। और यहाँ पे कर रही हूँ अचार की तैयारी। अचार कल नहीं बना था, टाइम नहीं लगा था, हालांकि कल अचार मुझे बनाना था। उससे पहले वीडियो में मैंने गाजर जो है काट के रखी थी, फिर उनको उसी तरह से मैंने नमक लगा के रख दिया था, फिर कल उनको सुखाया था। तो कल ही बनना था लेकिन टाइम नहीं लगा, तो उसकी तैयारी यहाँ पे कर रही हूँ। मसाला मैंने हल्का सा भून लिया है, रोस्ट कर लिया है और तेल सरसों का लिया है जिसको गर्म होने के लिए रख दिया है। थोड़ा सा तेल में धुआं निकल जाएगा, फिर मैं गैस ऑफ कर दूँगी, तब तक यहाँ दरदरा मसाला पीस लूँगी।
और रेसिपी आपको आज प्रॉपर नहीं दे रही हूँ क्योंकि अभी मैंने पीछे वीडियो में पूरी रेसिपी आपको अच्छे से दी थी। तो आप लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में चेक कर सकते हैं, वहाँ पे आपको मिल जाएगा कि मैंने ये रेसिपी कैसे बनाई थी और किस तरह से क्या क्या इसमें मसाले मिक्स किए थे। और ये अचार लॉन्ग टाइम तक चलता है, ख़राब नहीं होता है। तो मसाला मैंने दरदरा पीस लिया है, हल्का सा रोस्ट करके पहले ही रख लिया था और अब बारी आ गई है मिर्च पीसने की। जो लाल मिर्च मैंने धूप में सुबह सुखा दी थी और अब उनको यहाँ पे पीस लूँगी। थोड़ी सी मिर्च मैंने साबुत रख दी हैं जो कढ़ी वगैरह में तड़के में हम यूज़ करते हैं सांभर में, तो वो मैंने रख दी हैं थोड़ी सी निकाल के साबुत वाली। और फिर आप देख सकते हैं मैंने मुंह लपेट लिया है अच्छे से, नहीं तो क्या होगा, मिर्च का जो है धसक चढ़ती है, धसका धसक जो भी आप बोलते हो, हमारे यहाँ धसक बोला जाता है कि मिर्च की धसक आ रही है। तो इस तरह से मुंह कवर करके मैं ये मिर्च पीस लूँगी। आधी मैंने पीस ली है और अब आधी पीस लूँगी। उसके बाद फिर मुझे पीसनी है इनकी दवाई। और तेल हो गया है गरम, वो मैंने बंद कर दी थी गैस, हल्का सा उसमें धुआं निकाला है तो फिर उसको बंद कर दिया है। और उसके बाद मैं अचार बनाऊंगी। इनकी दवाई पीसने में थोड़ा सा टाइम लगेगा, दवाई इनकी ख़त्म हो गई थी तो वो भी पीस लूँगी और जार मैं चेंज करूँगी क्योंकि ये लाल मिर्च का है तो दवाई हमारी तीखी हो जाएगी। तो दूसरा जार मैंने मिक्सी का ले लिया है, अब इनकी दवाई पीसना शुरू करूँगी। धूप में ही सुबह इनकी दवाई भी मैंने रख दी थी। और दवाई में जैसे मैंने उस दिन आपको बताया था, जो काला जीरा, मेथी, जामुन की गुठली, दालचीनी, ये सब मैं मिक्स करके एक जगह पीस दूंगी और फिर इसको छान लूँगी। देखिए ये मैंने इनकी दवाई पीस ली है, अच्छे से छान ली है छलनी से। और इस तरह से अभी मैंने थाली में ही रखी है। फिर इसको मैं इनके डब्बे में भर दूंगी जो दवाई का डब्बा है। और ये मेरी लाल मिर्च है, मिर्च में बीज बहुत ज़्यादा थे, तीखी वाली मिर्च है और इतनी अच्छे से सूखी नहीं थी, तो कलर इनका इतना रेड सा नहीं आया है, बीज ज़्यादा है मिर्ची में। और ये मेरे अचार का मसाला है जो मैंने दरदरा पीस लिया है। और ये तेल इधर ठंडा हो गया है, गरम तेल में अचार नहीं बनाऊंगी, ठंडा हो गया है जब से रखा रखा। और बर्तन बचाने के लिए मैं इसी में ये अचार कर लूँगी क्योंकि ये तेल का बर्तन है। और इसी में ऊपर से मैंने गाजर मूली डाल ली है, आज मैंने हरी मिर्च नहीं डाली। बच्चों ने मना कर दिया था, अचार बहुत तीखा हो गया था, पिछली बार ज़्यादा मिर्ची हो गई थी। तो देखिए ये मैंने यहाँ पे मसाला डाल लिया है और फिर इसमें दो चम्मच मैंने कश्मीरी लाल मिर्च डाली है और थोड़ी सी हल्दी डाली है, आधा चम्मच से भी कम, और दो चम्मच मैंने इसमें अमचूर पाउडर डाला है। अचार की क्वांटिटी के हिसाब से मसाले डाले जाते हैं।
तो तेल इसमें पहले से ही है सरसों का, जो कि गरम कर लिया था और फिर ठंडा कर लिया है। और बस इन मसालों को अच्छे से मैं मिक्स कर दूंगी। और मसाले इसमें यही जाते हैं, चलिए मोटा मोटा सा बता देती हूँ। सौंफ हो गया और राई हो गई अपनी, सरसों, मेथी दाना, अजवाइन, जीरा, तो ये मसाले इसमें होते हैं। और यहाँ पे मसाला मैंने बचा लिया था तो फिर मैंने थोड़ा सा और इसमें ऐड कर दिया है। बहुत ही अच्छे से मसाले वाला ये अचार हमारा बन गया है, ज़्यादा से मसाले वाला। और नमक मुझे हल्का सा कम लग रहा था इसमें, मैंने जैसे ही टेस्ट करके देखी थी, गाजर या मूली कुछ भी आप टेस्ट करके देख लें, क्योंकि नमक में मैंने इसको पहले ही करके रख दिया था, एक रात के लिए छोड़ दिया था। तो नमक ज़्यादा नहीं डालूंगी, हल्का सा काला नमक मैंने डाला है और थोड़ा सा इसमें विनेगर डाल दिया है। विनेगर से जो है अचार के ख़राब होने के चांस नहीं रहते हैं और खटास भी आती है, टेस्टी फ्लेवर होता है बहुत ही। और देखिए अचार हमारा बन के हो गया तैयार और इसी बर्तन में अचार बन गया, सारा तेल इस्तेमाल हो गया और एक बर्तन चिकना होने से बच गया। और मसाला देखिए किस तरह से कोट हुआ है, बहुत ही मसाले वाला टेस्टी सा ये अचार बन के तैयार हुआ है। और छोटे छोटे तीन जार लिए हैं मैंने, तो तीनों में डाल दिया है। एक जार को पहले यूज़ करेंगे, फिर दूसरे को, फिर तीसरे को, तो इस तरह से अचार हमारा सेफ़ रहेगा। और बड़ा जार मेरा खाली भी नहीं था, तो इसको मैं दो दिन की धूप दिखाऊंगी और फिर ये अचार गर्मी तक भी मेरा ख़राब नहीं होता है, अगर ये गर्मी तक बचा, क्योंकि इस बार अचार जल्दी जल्दी ख़त्म हो रहा है। और अब शाम का टाइम हो गया है, साढ़े चार का टाइम हो रहा है, धूप चली गई है, कपड़े सूख गए हैं। तो आज अंश को बोला है मैंने कपड़े उतारने के लिए, तो आज अंश कपड़े उतार रहा है और देखिए उतार उतार के ना यहीं पे डाल रहा है, तो यहीं डाल देगा और फिर इनको अंदर डालेगा। तो आज अंश ने ये काम किया और बस मेरा भी पूरा दिन हो गया है लगे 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 इस तरह से। लेकिन आज बहुत सारे काम मेरे एक्स्ट्रा हुए हैं, जैसे कि दवाई का, अचार का, मिर्ची का, बहुत सारे काम होते हैं घर में इस तरह से, बहुत सारे। तो चलिए अब कपड़े जो है अंदर डाल लेते हैं और फिर मिलती हूँ आपसे।
तो मसाला, मिर्ची, मसाला नहीं सॉरी मिर्ची <laughs> पिस गई और इनकी दवाई भी पीस दी मैंने, ख़त्म हो गई थी। और क्या किया, अचार अचार भी बन गया। तो सारा काम कंप्लीट हो गया है। गरम मसाला मुझे अभी पीसना था लेकिन वो है नहीं, गरम मसाला आएगा और सामान भी एक दो आएगा, एक दो दालें वगैरह ख़त्म हो रखी हैं, तो ये मसाला लेके आएंगे तब पिसेगा। बस एक आध दिन का ही मसाला मेरे पास बचा हुआ है। ओ हाँ भाई, वो भी तो करना था, आ, लिस्ट बनानी थी।
लिस्ट बनाने को बोल के गए थे कि लिस्ट बना देना और मैं हो सकता है शाम को ही लेके आ जाऊँ, लेकिन मेरे दिमाग से निकल गया। चलिए अब बनवा दूँगी, बच्चे बना देंगे। बाकी सामान है अभी, ग्रोसरी काफ़ी सारी लेके आए थे, लेकिन एक दो दाल ऐसी है जो ज़्यादा बनती है तो वो जल्दी ख़त्म हो गई। और गरम मसाला उस टाइम हम लेके नहीं आए थे क्योंकि मैं साबुत वाला लेके आती हूँ और थोड़ा सा ज़्यादा ले आते हैं एक बारी, तो वो ख़त्म हो रखा है, फिर उसको पीसना है। तो इनको मैं बच्चों को बोल दूँगी पहले लिस्ट बनाने को। पूरा दिन ऐसे ही निकल जाता है। अब शाम का, अब सुबह का बनाया, अब दोपहर का क्या करना है, अब शाम का क्या करना है, <laughs> तो सुबह से शाम ऐसे ही हो जाती है, कुछ भी पता नहीं लगता कि दिन कहाँ गया कहाँ नहीं। और मैंने आपसे बोला था दोपहर में कि मैं कपड़े प्रेस करूँगी, लेकिन नहीं हुए। और बहुत बार ऐसे ही होता है कि मैं कुछ सोचती हूँ और नहीं हो पाता, टाइम ही नहीं मिला। फिर मैं खाने वाने में लग गई और फिर थोड़ा सा लेट गई, तो लेटने का मन था, मैं लेट गई। तो अब देखती हूँ, अभी है थोड़ा सा टाइम, चाय के बाद देखती हूँ थोड़े से कपड़े या तो फोल्ड कर लेती हूँ, फोल्ड करने के भी पड़े हैं और प्रेस के भी पड़े हैं। आज नहीं होगी कल हो जाएगी, रोज़ कुछ ना कुछ कुछ ना कुछ लगा ही रहता है ऐसे ही। तो चलिए बस अब इस वीडियो का एंड करती हूँ। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो like share and comment, और सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा। और आप मुझे फेसबुक पेज पे भी फॉलो कर सकते हैं। मेरी जो स्टॉक की लेटेस्ट वीडियो होती हैं उनके लिंक वहाँ पे होते हैं, उनकी पिक्स भी वहाँ पे होती हैं, तो आप फॉलो कर सकते हैं। फेसबुक पेज का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ से आप चेक कर सकते हैं। तो अब मिलूँगी कल आपसे एक नई प्यारी सी अच्छी सी वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय बाय। हंस बाय बाय बोलो।
Bye bye.